Good morning friends, welcome back to my new vlog. और बताइए कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे और हम सब भी ठीक हैं। तो फ्रेंड देखकर आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं इटावा आ चुकी हूँ वापस। तो मैं शादी में गई हुई थी बुआ जी के यहाँ, तो वो व्लॉग वगैरह मैंने आपके साथ शेयर किए ही थे। और उसके बाद जो है निक्रौसी वगैरह हो गई थी, तो फिर नाइट में ज़्यादा कुछ था नहीं। और मॉर्निंग में हम लोग निकल आए थे और फिर मैं चली गई थी मायके, क्योंकि मैं मायके से ही सभी के साथ गई थी, तो सबसे पहले मैं मायके ही गई थी। उसके बाद जो है नेक्स्ट मॉर्निंग में हम लोग निकल आए थे। आने के बाद कोई भी ब्लॉग वगैरह शूट मैंने नहीं किया, क्योंकि दो तीन दिन की वही थकान वगैरह सी होती है ना, शादी वगैरह में इतना अच्छे से आराम वगैरह नहीं हो पाता है, नहीं नींद पूरी हो पाती है। तो एक दिन मैंने पूरा रेस्ट किया, उसके बाद ये नेक्स्ट मॉर्निंग का व्लॉग है। बच्चे दोनों स्कूल चले गए हैं, उसके बाद से मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। और बच्चों के टिफ़िन में मैंने आज पराठा और साथ ही जो तवा पनीर होता है वो रखा था, क्योंकि मुझे सब्ज़ी बनानी थी मिक्स वेज की, गोभी मटर गाजर वगैरह जो है हस्बैंड लेकर आए थे। तो मैंने कहा चलिए आज सारी ही सब्जियों को मिक्स करके बनाते हैं, और साथ के साथ मैंने रोटियां भी बना ली थी। और यहाँ पर सब्ज़ी आज थोड़ी सी घुल गई थी क्योंकि टमाटर डालने से पहले ही जो है सब्जियाँ थोड़ी एक्स्ट्रा ही पक गई थी, फिर टमाटर डालकर टमाटर को भी पकाया, तो इस वजह से थोड़ा ज़्यादा ही सब्ज़ी पक गई थी। बट खाने में टेस्टी लग रही थी, बट देखने में थोड़ा सा ज़्यादा पकी हुई लग रही थी। वरना आप सभी जानते हैं, देखते हैं कि आलू गोभी की सब्ज़ी मैं जब भी बनाती हूँ एकदम खिली खिली बढ़िया बनती है। बस आज थोड़ा सा पक गई थी इसी वजह से, क्योंकि टमाटर मैंने बाद में डाला था और पहले ही सब्ज़ी थोड़ी मैंने ज़्यादा पका ली, क्योंकि मैं रोटियों में ध्यान था, रोटी बना रही थी तो मैं चेक नहीं कर पाई। और यहाँ पर अब जो सब्ज़ी वगैरह मैंने कल मंगाई थी तो वही मैं अरेंज कर रही हूँ। सुबह जो है इतना टाइम नहीं मिला, सुबह बच्चों की ही इतनी जल्दबाजी होती है तो इनको अरेंज करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो मैंने कहा चलिए मैं ये बाद में आराम से अपना जो है सब्जियाँ वगैरह अरेंज करके रख दूँगी फ्रिज में। तो सारी जो भी सब्ज़ी थी अच्छे से मैंने जो कंटेनर है, पॉलीथीन है, उनमें रख दी है। और बहुत दिनों से मैं सोच रही हूँ जो फ्रिज के बैग होते हैं पॉलीथीन वाले, वो मंगाने के लिए, बट ऑर्डर ही नहीं कर पा रही हूँ और मेरे सारे धीरे धीरे ख़राब हो गए हैं। करूँगी ऑर्डर एक दो दिन में, याद रहा तो। उसके बाद मैं कपड़े लेकर आ गई थी बाहर डालने के लिए, मैंने मशीन भी लगाई हुई थी, तो कपड़े धुल गए थे, तो बस वही सारे कपड़े मैं ले आई हूँ। और फर्स्ट राउंड में सारे जो भी नए कपड़े थे, आ, मेरा साड़ी, आ, सूट, ब्लाउज़ वगैरह जो भी मतलब नए कपड़े थे वो मैंने सब फर्स्ट राउंड में डाल दिए थे। और अभी जो है दो राउंड और लग जाएंगे, क्योंकि इतने सारे कपड़े हो गए थे ना। इस तरह से फंक्शन वगैरह में, शादी में कहीं जाओ ना दो तीन दिन के लिए, तो सच में बहुत कपड़े हो जाते हैं। और स्पेशली बच्चों के तो एक्स्ट्रा ही ले जाने पड़ते हैं, क्योंकि एक तो गांव था ना, तो मिट्टी में अभी तो बहुत जल्दी जल्दी जो कपड़े हैं वो गंदे कर रहा था। तो बस यहाँ पे जो कपड़े थे वो सारे मैंने यहाँ फैला दिए हैं और बाकी के जो कपड़े हैं वो धुल रहे हैं। और यहाँ पर मैं अभी जब गई हुई थी ना तो मेरे पास कुछ कमेंट्स आए थे। कुछ तो अच्छे कमेंट आए थे कि दीदी आप जो है बहुत अच्छी हो, बहुत लकी हो, आपकी भाभियाँ आपसे इतना प्यार करती हैं, आपको इतना रिस्पेक्ट देती हैं, मतलब इस तरह का कमेंट आए थे तो बहुत अच्छा लगा मुझे और थैंक यू सो मच मुझे इतना प्यारा सा कमेंट करने के लिए। और साथ ही मैं एक दो कमेंट ऐसे भी आए थे कि तुम्हारी भाभियाँ तो मायके जाती नहीं हैं, तुम बार बार मायके जाती हो, तुम इतना मायके क्यों जाती हो, इस तरह से जो है एक दो कमेंट आए थे। तो सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहूँगी कि रही भाभियों की बात, तो देखिए भाभियाँ जब मायके जाती हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि उस टाइम पे मैं अपने मायके में ही रहूँ तो मैं आपको दिखा सकूँ कि नहीं देखिए मेरी भाभियाँ मायके जा रही हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मेरी भाभियाँ भी मायके जाती हैं, जब भी ज़रूरत होती है उन्हें वो जाती हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि नहीं जाती हैं। और जब भी मैं होती हूँ फेस्टिवल वगैरह पे और वो जा रही होती हैं, मैं तो ज़रूर दिखाती हूँ। जैसे कि अभी दोज पर सभी भाभियाँ मेरी गई थी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वो नहीं जाती हैं, वो जाती हैं। और कोई भी लड़की मायके जाने के लिए क्यों पीछे रहेगी, हर लड़की जो है तैयार रहती है मायके जाने के लिए। तो मेरी भाभियाँ भी जाती हैं। और रही बात मेरी, तो सबसे पहले तो ये देखिए कि आ, मेरा मायका जो है पास में है और दूसरी बात मैं अकेली बहन हूँ अप, अपने भाइयों की, तो कुछ भी छोटा मोटा कुछ भी बात होती है, हँसी की खुशी की या कोई भी मतलब कैसी भी बात होती है तो मुझे उस चीज़ के लिए बुलाया जाता है। क्योंकि एक तो मैं अकेली हूँ और दूसरा पास हूँ तो इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं होता है, तो सभी को लगता है कि चलिए ऐसा कुछ है तो रेनू को भी बुला ले रहे हैं, ऐसा कुछ है तो रेनू को भी बुला ले रहे हैं, तो ये वाली बात है। दूसरा मेरी मेडिसिन जो आती है वो भी आप सभी को पता है कि उधर से ही आती है, आगरा से आती है, तो उधर ही आना जाना होता है, तब जो है मेरे चक्कर लग जाते हैं। फेस्टिवल वगैरह में तो जाना होता ही है। हाँ, अगर शायद मैं कहीं बहुत दूर होती तो शायद इतना ना जा पाती और हर फेस्टिवल पे शायद ना जा पाती। तो एक तो रही ये बातें, और दूसरा ये कि मायके में शायद वही लड़की नहीं जाना चाहती होगी कि या तो उसके मायके में उसकी कद्र ना हो, उसको रिस्पेक्ट ना मिलती हो, उसको प्यार ना मिलता हो। बट मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। मुझे मेरे मायके में बहुत रिस्पेक्ट मिलती है, बहुत प्यार मिलता है, सम्मान मिलता है। मेरी सारी भाभियाँ मुझसे बहुत प्यार करती हैं, बच्चे मुझसे बहुत प्यार करते हैं। और ये आप सबको मेरे ब्लॉग में देखकर आता ही होगा समझ में कि सब लोग मुझसे कितना प्यार करते हैं, कितना मान सम्मान देते हैं। तो हर लड़की को जब इस तरह से मायके में मान सम्मान मिलता है तो वो क्यों नहीं जाना चाहेगी। तो मैं भी जाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, वहाँ सभी को बहुत अच्छा लगता है जब मैं जाती हूँ। तो एक रीज़न ये होता है कि हाँ, अगर मायके में बोलते हैं ना तो माँ से मायका होता है, तो उनको, उन लड़कियों को नहीं अच्छा लगता होगा जिनके मायके में माँ नहीं है, बाप नहीं है। तो देखिए भगवान की दुआ से मेरे घर में सभी लोग हैं, सही सलामत हैं। तो मैं क्यों नहीं जाऊँगी अपनी माँ से मिलने पापा से मिलने, भाई भाभियों से मिलने। तो वही सारी चीज़ें हैं। तो ये चीज़ें ना थोड़ा सा परेशान करती हैं कि औरत ही औरत को इस तरह से कमेंट कर रही है कि क्यों जाते हो मायके। तो देखिए ये तो अपना पर्सनल वो है, कोई कम जाता है, कोई ज़्यादा जाता है, मुझे अच्छा लगता है। मेरा मायका पास है तो जब भी ज़रूरत होती है मैं जाती हूँ। तो बस यही था। हर लड़की को अच्छा लगता है मायके में जाने में। हाँ कुछ रीज़न, कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं जो नहीं जा पाती हैं तो वो एक अलग बात है, बट मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। तो चलिए यहाँ पे देखिए मेरे सारे काम हो गए बातों बातों में और अब मैं मिल रही हूँ आपसे नेक्स्ट मॉर्निंग में। तो यहाँ नाश्ते में आज मैंने काले चने बनाए थे, बहुत दिन हो गए थे मैंने काले चने नहीं बनाए थे, तो मैंने कहा चलिए आज काले चने फ्राई कर लेते हैं। और नाश्ता वगैरह करने के बाद यहाँ पर आ, आ, मैं लग गई हूँ अपना ये जो बक्सा है जिसमें मेरे सारे सर्दियों के कपड़े रहते हैं वो निकालने में, क्योंकि अब सर्दी बस होने ही लगी है, सुबह शाम तो होती ही है। तो मैंने कहा एक बार कपड़ों को धूप दिखा देते हैं, जैसा कि हमेशा हर बार मैं करती हूँ। जब भी मैं अपना इस विंटर के कपड़े रखती हूँ ना तो सारे कपड़े एक एक कपड़ा मैं धुल कर रखती हूँ। तो जब भी मैं इनको निकालती हूँ ना तो धुलती तो नहीं हूँ, बट मैं इनको धूप ज़रूर दिखाती हूँ। पूरा सारा दिन जो है मैं इनको धूप में डालती हूँ, जिससे कि इनमें जो भी थोड़ी बहुत स्मेल है, जो भी आ, थोड़ा बहुत कुछ फ़र्क आ रहा है तो वो धूप में जो है ठीक हो जाए। तो बस सारे कपड़े आज मैं धूप में दिखाने वाली हूँ धीरे धीरे। आज सारा दिन का मेरा यही काम रहने वाला है। तो ये होगा कि जब भी ऐसा होगा कि गर्म कपड़ों की ज़रूरत होगी तो फिर जो है धूप में दिखे हुए रहेंगे, तो चाहे जब निकाल के पहन लो, वरना फिर एकदम से इमरजेंसी आ जाती है तो ऐसे ही साल भर के कपड़े जो है फिर तुरंत निकाल कर पहनने होते हैं। जैसे कि अभी मैं शादी में गई थी तो मैं एक दो जोड़ी जो कपड़े थे वो सर्दियों के रख के ले गई थी कि पता नहीं गाँव में किस तरह से क्या ठंड होगी, स्पेशली बच्चों के, तो वो एकदम से फिर पहनने ही पड़ते। वो तो ये अच्छा था कि वहाँ इतना ठंड वगैरह नहीं थी, तो जो कपड़े थे वो बस मैं रख के ले गई थी, पहनने नहीं पड़े। तो इस वजह से ये है कि मैं कपड़ों को धूप दिखा दूँगी, बेशक अभी इतना ठंडा नहीं है कि गर्म कपड़े पहनने पड़े हैं, बट ये है कि धूप दिखी हुई रहेगी तो फिर जब भी ज़रूरत होगी तुरंत निकाल के पहन लो। तो बस यहाँ मैं और हस्बैंड लग गए हैं इसी काम में। सारे कपड़े धीरे धीरे लाकर मैंने बाहर फोल्डिंग पे रख दिए हैं। तो अब मैं इनको जो है हैंगर में लगा के और कुछ वैसे ही जो है सारे कपड़े मैं तार पर फैला दूँगी, क्योंकि बहुत सारे कपड़े होते हैं तो तार पे भी सारे आएँगे नहीं, तो मुझे हैंगर यूज़ करने पड़े, जिससे कि जो स्पेस है वो थोड़ा जो है आ, कम जो है घिरे। तो सारे कपड़े जो भी बड़े बड़े थे, जैसे कि हस्बैंड का ब्लेज़र वगैरह है, मेरे कोट हैं, स्वेटर वगैरह हैं, लॉन्ग तो वो सारे मैंने इस तरह से हैंगर में डाल के और जो है मैंने तार पे डाल दिए हैं। तो इससे सारे कपड़े आसानी से आ जाएँगे और छोटे मोटे जो भी कपड़े होते हैं, बच्चों की कैप हैं, सॉक्स हैं, वो सारी जो है मैं फोल्डिंग पे ही फैला दूँगी क्योंकि वो तार पे डालने में आते नहीं हैं। तो बस यहाँ पर हस्बैंड जो है हैंगर लगाते जा रहे थे और सारे कपड़े मैं तार पे डालती जा रही थी। तो अभी और भी कपड़े रह गए हैं तो वो भी सारे लाकर मैं इसी तरह से धूप में डालूँगी और सारा दिन इनको धूप दिखाऊँगी। तो चलिए चलती हूँ, मिलूँगी, बाय।